हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आप Bajaj Finserv से लोन ले रहे हैं, खासकर पर्सनल लोन, तो किस दो बातों का आपको ध्यान रखना है ताकि आपको बाद में पछतावा ना हो कि मैंने कहाँ से लोन ले लिया। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि बजाज की तरफ से, मतलब बजाज का नाम यूज़ करके एक नया फ्रॉड स्टार्ट किया गया है, जहां पर आपको पहले बोला जाता है कि Processing fee pehle देनी होगी, फिर लोन अमाउंट जो है आपके अकाउंट में डिसबर्स कर दिया जाएगा। जैसे कि आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड में देख पा रहे होंगे दोस्तों कि यहाँ पर जो है रिसेंटली एक कस्टमर ने मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज किया था और उन्होंने बोला था कि सर ये अप्रूवल लेटर आया है और मेरे को पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये का जो है वो कह रहे हैं कि आपको Processing fee इस एस बी आई बैंक में डिपॉजिट करना होगा, तभी जो है हम लोन अमाउंट आपके अकाउंट में डिसबर्स कर देंगे। तो यहाँ पर ये साफ साफ फ्रॉड है। अगर कोई भी बैंक या कोई भी प्राइवेट फाइनेंसर पर्सनल लोन देने से पहले आपको चाहे दस रुपये का भी Processing fee मांग रहा है या एक हज़ार या दस हज़ार पचास हज़ार जो भी Processing fee अगर डिमांड कर रहा है लोन अमाउंट डिसबर्स होने से पहले, तो समझ जाइए वो फ्रॉड है। क्योंकि लोन अमाउंट में से ही आपका Processing fee या जो भी चार्जेस होते हैं वो डिडक्ट करके रेस्ट ऑफ द अमाउंट आपको दिया जाता है। अगर मान के चलिए कि एक लाख रुपए का अगर आप लोन ले रहे हैं तो उसके अंदर दस हज़ार बीस हज़ार रुपये का जो भी Processing fee है वो डिडक्ट करके रेस्ट ऑफ द अमाउंट आपके अकाउंट में डिसबर्स कर दिया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता रहा था कि अगर आप एक्चुअल में मतलब सचमुच में अगर बजाज से लोन ले रहे हैं तो किन दो बातों का ध्यान आपको रखना है, तो वो आपको मैं अब बताने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले जो मैंने आपको बात बताई है कि Processing fee वाले, कि आपको जो Processing fee पहले डिमांड करते तो इस तरीके का कोई भी अमाउंट आपको देने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर आपने अमाउंट दे दिया उसके बाद वो आपसे बोलेंगे सर ये तो रही Processing fee, अब जीएसटी अमाउंट पे करो। अब जीएसटी अमाउंट आप पे करेंगे तो उसके बाद वो हो जाएंगे गायब, आपको जो है ना तो लोन मिलेगा और ना ही कुछ मिलेगा, और जो भी आपका बचा कुचा पैसा भी होगा वो भी चला जाएगा। तो यहाँ पर जब आप एक्चुअल में जब बजाज आपको लोन देती है तो किन बातों का आपको दो बातों का ध्यान रखना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको जो मेन बात पे ध्यान देना है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। क्योंकि जब मैंने लोन लिया था आज से छः सात महीने पहले तो मेरे को बोला गया था कि सर दस से पंद्रह परसेंट के बीच में जो है आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। लेकिन उस टाइम में मैं भी हाँ हाँ करके जो है मैंने लोन ले लिया। लेकिन जब लोन अमाउंट मेरे अकाउंट में डिसबर्स हुआ और जो उनका ऐप होता है वहाँ पर मैं जब देख रहा हूँ और जो अप्रूवल लेटर है, जो मतलब लेटर होता है उसके अंदर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाया जा रहा है वो लगाया जा रहा है थर्टी फोर परसेंट का। आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे होंगे, मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ। जो एजेंट आते हैं आपके पास कि सर ये आपका लोन अप्रूवल है, ये डॉक्यूमेंट वगैरह है, तो उन लोगों का भी टारगेट होता है, वो भी सोचते हैं कि इस कस्टमर को लोन मिल जाए, अब मेरा भी टारगेट पूरा हो जाता है। उस केस में जब हमको नीड होती है तो हम सोचते हैं कि कितना जल्दी लोन हमको मिल जाए। लेकिन थोड़ा सा जो दो तीन बातों आपको जो ध्यान देनी है बजाज से लोन लेने से पहले, एक जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मैंने आपको बताया कि जैसे कि मेरे को दस से पंद्रह परसेंट बताया और लगा दिया थर्टी फोर परसेंट, तो ये आपको एक बार एक्चुअल में देख लेना है कि सचमुच में क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाया जा रहा है, ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो, आप ऑफिसों के चक्कर ना काटने लग जाए लोन लेने के बाद कि आप ये सोचें कि कहाँ मैं इस लोन के चक्कर में फंस गया।
उसके बाद दोस्तों आपको एक चीज़ ज़रूर पूछ लेनी है और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि क्या कोई इंश्योरेंस भी दिया जाएगा, चाहे वो लोन पचास हज़ार का हो, चाहे वो लोन एक लाख रुपए का हो। मैंने भी काफ़ी सारे लोन लिए, चाहे मैं स्टेट बैंक से लोन लिए, चाहे एच डी एफ सी से लोन लिए, उन्होंने जो मेरे को Processing fee बताई है वही Processing fee डिडक्ट की गई है। लेकिन जब बजाज से हम लोग लोन लेते हैं तो Processing fee प्लस आपका क्या कोई इंश्योरेंस भी करवा के दे वो देंगे, चाहे उसका अमाउंट सात हज़ार हो चाहे वो आठ हज़ार हो, आपके लोन अमाउंट से ही वो डिडक्ट किया जाता है। तो वो एक बार आप ज़रूर पूछ लें कि क्या अगर मैं पचास हज़ार का लोन ले रहा हूँ या एक लाख रुपए का या दो लाख रुपए का लोन पर्सनल लोन ले रहा हूँ तो आप कोई इंश्योरेंस का चार्ज इस पर लेंगे। क्योंकि जब मैंने लोन लिया था, आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड में भी देख रहे होंगे दोस्तों कि ये चार हज़ार एक तीन हज़ार रुपये का करीबन करीबन जो है मेरे को इंश्योरेंस का चार्ज मेरे लोन अमाउंट से ही डिडक्ट कर लिया। नाइन्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लोन दिया, चार हज़ार रुपये Processing fee, तीन हज़ार इंश्योरेंस का और एक हज़ार सी वी वी पता नहीं क्या चार्ज लगा के करीबन करीबन सात आठ नौ दस हज़ार रुपये का अमाउंट जो है उन्होंने डिडक्ट कर लिया। उन्होंने जब बताया था, जब रिकवर, जब एजेंट आए थे मेरे पास, जो आ, मतलब कि जो रिप्रेजेंटेटिव थे उनके, उन्होंने सिर्फ मेरे को इतना बताया कि सर आपका जो है फोर थाउजेंड रुपीज़ का करीबन करीबन जो मतलब उन्होंने ये बोला था कि थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ से फोर थाउजेंड रुपीज़ का Processing fee डिडक्ट किया जाएगा और जो अमाउंट है नाइन्टी फाइव थाउजेंड, क्योंकि नाइन्टी नाइन का तो सिर्फ अप्रूवल हुआ था, नाइन्टी नाइन थाउजेंड का अप्रूवल था और बोला था नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपके अकाउंट में डिसबर्स हो जाएगा। लेकिन जब लोन अमाउंट मिला तो उस केस में उसमें और पाँच हज़ार डिडक्ट करके जो रेस्ट अमाउंट है वो मेरे को दिया, करीबन नौ हज़ार रुपये जो है वो उन्होंने डिडक्ट कर लिए। तो आपको यही बात ध्यान देना है, एक जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है और दूसरा कि क्या कोई इंश्योरेंस तो आपके लोन अमाउंट में लगा के नहीं दिया जा रहा, क्योंकि वो पहले आपको बताते नहीं है। इन बातों का ज़रूर ध्यान दें क्योंकि बाद में आपको जाके प्रॉब्लम ना हो। मेरा वीडियो बनाने का मोटो ये नहीं है कि दोस्तों कि बजाज से लोन लेना ही बेकार है, लेकिन अगर आपको कोई चीज़ पता हो पहले से तो आप भी अवेयर रहेंगे कि आपको भी कोई बाद में जाके धोखा ना हो। कि जैसे कि आपको पता है कि अगर कोई भी एक्सपीरियंस पर्सन होता है तो आप उनसे के पास जाते हैं, पूछते हैं कि सर मैं यहाँ इन्वेस्ट कर रहा हूँ या मैं इससे लोन ले रहा हूँ तो क्या कुछ गड़बड़ तो नहीं होगी। तो गड़बड़ की बात नहीं है, आपको बस कुछ सावधानियाँ बरतनी है लोन लेने से पहले। ये पता कर लेना है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाया जा रहा है वो एक्चुअल में क्या है, आप एक बार देख लें। दूसरा, कोई इंश्योरेंस पॉलिसी वगैरह तो नहीं दिया जा रहा है आपको, ताकि लोन अमाउंट देने के बाद आपको पता चले कि दस हज़ार का इंश्योरेंस पॉलिसी आपको करा दिया गया और उसका अमाउंट जो है वो आपके लोन अमाउंट से ही डिसबर्स कर लिया गया हो। तो यहाँ पर दो चीज़ें मैंने आपको बताई कि अगर आप एक्चुअल में एक्चुअल में जो अभी थोड़ी देर पहले मैं बता रहा था कि जो Processing fee पहले आपसे डिमांड किया जाता है उसे दो मिनट साइड में करते हैं। अगर एक्चुअल में आपको बजाज जो है वो लोन दे रही है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट और कोई इंश्योरेंस पॉलिसी तो है जो है वो लगाया तो नहीं जा रहा आपके लोन के ऊपर, तो वो आप एक बार क्लियर कर ले कि बाद में आपको पछतावा ना हो कि यार मेरे को तो कुछ और बताया गया था और बाद में कुछ और हो गया। तो यहाँ पर मेरा वीडियो बनाने का मोटो यही है कि अगर आप लोन लेते हैं तो थोड़ा सा आप अवेयर रहें बजाज से लोन लेने से पहले, क्योंकि ऐसा ना हो दोस्तों कि एक साल के लिए लोन ले और उसको भरना आपको काफ़ी लंबे टाइम तक पड़े और कभी भी बीच में कोई भी चार्जेस बीच में भी लगा दिए जाते हैं। क्योंकि लॉकडाउन में जब मैंने तीन महीने का ईएमआई मोरेटोरियम लिया था तो उस केस में मेरा करीबन करीबन नौ महीने से ऊपर का टेन्योर और बढ़ा दिया गया। मतलब जो अमाउंट मैंने पे किया था, जो बारह महीने मैंने एक साल अमाउंट पे कर दिया था, दोबारा से उन्होंने घुमा फिरा के मेरे को उसी जगह पे ला दिया जहाँ पर मैंने फ्रेश लोन अप्लाई किया था और अभी भी मेरा आउटस्टैंडिंग उतना ही है जितना मैंने लोन लिया था। तो दोस्तों आपको बस यही देखना है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या आपको लगाया जा रहा है और कोई इंश्योरेंस पॉलिसी तो नहीं लगाई जा रही है। जैसे कि मेरे लेफ्ट हैंड साइड में देख रहे होंगे कि इस तरीके का एक इंश्योरेंस आपको करा के दे दिया जाएगा जो आपको पहले नहीं बताया जाता। तो एक बार ज़रूर ये कंफर्म करें, क्योंकि लोन जब हम लोग लेते हैं तो हमको उस टाइम में बहुत नीड होती है, तो हम जल्दबाजी में कुछ ना कुछ गड़बड़ कर देते हैं। लेकिन आपको एक बात ये ध्यान रख लेनी है कि आपको बाद में पछतावा ना हो बजाज से लोन लेने के बाद। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।